Good morning students, how are you all? Students, हम chapter number first maps and globes के आज क्वेश्चन आंसर करने जा रही हैं। स्टूडेंट्स, हम आज short question answer and long question answer दोनों ही कर लेंगे। अभी पहले मैं आपको रीड करवाने जा रही हूँ short question answer. Short question answer में फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेम द सेवन कॉन्टिनेंट्स। हमें सात महाद्वीप के नाम बताने हैं। कौन कौन से थे स्टूडेंट्स? हमने लेसन में रीड किया है। Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe and Australia are the seven continents. कौन कौन से हैं students? Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe and Australia are seven continents. ये सात महाद्वीप हैं। सेकेंड क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारा, नेम द फाइव ओशन। हमें पांच महासागरों के नाम बताने हैं। कौन कौन से थे स्टूडेंट्स? द पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, the Atlantic Ocean, the Indian Ocean, Hind Mahasagar, the Antarctic Ocean and the Arctic Ocean are the five oceans. कौन कौन से थे students? The Pacific Ocean, the Antarctic Atlantic Ocean, the Indian Ocean, the Antarctic Ocean and the Arctic Ocean are the five continents. Third question है स्टूडेंट हमारा, why is it important to understand the language of maps? कि हमारे लिए मैप की लैंग्वेज को समझना ज़्यादा ज़रूरी क्यों है? It is important to understand the language of maps in order to understand the information given on a map. हमें इसलिए इस लैंग्वेज को आना ज़रूरी है, यानी कि इस लैंग्वेज को समझना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो मैप में हमें आ, हमें समझने की और जो इसमें हमारे लिए जानकारियाँ होती हैं उन्हें समझने के लिए हमें मैप की लैंग्वेज समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब स्टूडेंट हम करेंगे long question answer. Long question answer में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, name the four main directions, how do map shows direction. चार हमारी मेन दिशाएं कौन कौन सी है स्टूडेंट्स और ये हमारी मैप को ढूंढने में किस तरह से मदद करती है।
The four main directions are, कौन कौन सी है students? North, south, east and west. उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। The direction on the map are shown by an arrow which is marked N. कि ये डायरेक्शन मैप में किस तरह से शो की जाती है? एक एरो से, यानी कि एरो मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स? तीर। कि तीर से, एक तीर के निशान से या फिर एक नीडल से क्या की जाती है? शो की जाती है, मार्क की जाती है। कौन से सिंबल से? एन के सिंबल से। This indicate the north direction. ये किसकी तरफ इशारा करता है? नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ, यानी कि उत्तर दिशा की तरफ। It is easy to find other direction once we know where the north lies. ये बहुत ज़्यादा आसान कर देता है हमारे लिए और किसी डायरेक्शन को ढूंढने में और किसी दिशा को ढूंढने में कि अगर हमें ये पता है कि नॉर्थ किस तरफ है। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, different between a physical and political map. हमें डिफरेंस बताना है फिजिकल और पॉलिटिकल मैप के बीच में। हमने रीड किया था स्टूडेंट्स, लेसन रीड करते हुए हमने पढ़ा था फिजिकल मैप्स। फिजिकल मैप्स कौन से होते हैं students? This map defy define और show physical features like mountains, valleys, plain, plateaus, rivers and other water bodies. ये हमें क्या क्या शो करते हैं, कौन कौन से भौतिक विशेषताएं हमारे दिखाते हैं, कौन कौन सी होती हैं स्टूडेंट्स? माउंटेन्स जो हमारे पहाड़ हैं, घाटियां हैं, मैदान है, पठार हैं या फिर पहाड़ी मैदान है, प्लेट्यूज मीन्स रिवर नदियां हैं, और जो अदर वाटर बॉडीज़ होती हैं यानी कि और जल निकाय होते हैं उनको दर्शाती हैं। पॉलिटिकल मैप्स क्या होता है स्टूडेंट्स? This map define और show political boundaries of countries, state, cities and other political division. कि ये हमें क्या शो करती है स्टूडेंट कि बाउंड्रीज कहाँ है, यानी कि सरहद कहाँ है किसी कंट्री की, किसी देश की, किसी राज्य की, किसी शहर की, या फिर कोई और राजनीतिक विभाजन जहाँ किया गया है वहाँ की सरहद कहाँ पर दिखाई देती है। थर्ड क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारा, what is a linear scale? Linear scale क्या है? How do you use it? आप इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं? Explain with the help of an example. इसे हमें एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करना है।
Distance on the map are measured with the help of linear scale. कि मैप के बीच में जो डिस्टेंस है, मैप मैप के अंदर किसी दो शहरों के बीच में अगर हम क्या करते हैं, दूरी को तय, दूरी कितनी है इसको नापते हैं, मापते हैं, तो उससे हम किस, किसकी मदद से माप सकते हैं, लाइनर स्केल की मदद से माप सकते हैं। This scale is shown as a straight line divided into units of length. ये हमें, ये स्केल हमें क्या शो करता है स्टूडेंट कि ये हमें स्ट्रेट लाइन यानी कि सीधी रेखा को शो करता है और जो भी यूनिट्स में डिवाइड किए गए हैं यानी कि छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड की गई है लेंथ, उसे भी दर्शा देता है। When the distance between two place, places, for example Delhi and Kolkata, has to be measured, कि अगर हमें दो डिस्टेंस, दो शहरों के बीच की दूरी को नापना है मैप के ऊपर, तो हम किस तरह से माप सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए दिल्ली और कोलकाता की अगर हमें मापनी है तो उसे हम मैप के ऊपर माप सकते हैं लाइनर स्केल की मदद से। स्टूडेंट्स, ये थे हमारे क्वेश्चंस, ये हमने अभी रीड कर लिए हैं। ये आपको अपनी फेयर नोटबुक में राइट भी करने हैं एंड साथ-साथ इन्हें लर्न भी करना है। स्टूडेंट्स, आपकी hand writing neat and clean होनी चाहिए, बिल्कुल आराम से वर्क करना है एंड साथ-साथ ये भी ध्यान रखना है कि जो हम साइड पे रो लगाते हैं वो आपकी ज़रूर होनी चाहिए। And writing should be neat and clean. आपकी नोटबुक्स भी बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए। Thank you.